दोस्तों, हरियाणा स्टेट के Rohtak district कोर्ट में वैकेंसीज आई है और जो ये वैकेंसीज आई है इसमें क्लर्क और driver की वैकेंसीज आई है, जिसमें क्लर्क की वैकेंसीज टोटल 21 वैकेंसीज है और driver की टोटल 1 पोस्ट है। यहाँ पे इन वैकेंसीज का जो क्राइटेरिया है वो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया है। इवन इनका सिलेक्शन प्रोसीजर भी बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि क्लर्क के लिए आपको एक एग्जाम फेस करना पड़ेगा और driver के लिए आपको एक इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इसका डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया क्या है। आप, आप इस रिक्वायरमेंट से आपका क्वालिफिकेशन मैच करता है तो डेफिनेटली इसको अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे जो ये वैकेंसीज है ये A D H O C ad hoc basis पर ये वैकेंसीज आई है। ये क्या है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसमें पर्टिकुलर ये नहीं लिखा कि आपको 2 ईयर तक या फिर 6 मंथ तक आपको काम करना है। इसका क्लियरली मतलब ये है कि जब तक रिक्वायरमेंट्स है, चाहे वो 6 मंथ भी हो सकती है, 1 ईयर भी हो सकती है, 5 साल भी हो सकती है, 10 साल भी हो सकती है, तब तक आपको काम करना है, ठीक है। और यहाँ पे परमानेंट के भी चांसेस रहते हैं। वो किस लिए रहते हैं? देखो, जब एक कॉन्ट्रैक्ट पर वैकेंसी जाती है तो ये तामझाम नहीं होता है, लाइक इसका कोई एग्जाम नहीं होता, फिर स्किल टेस्ट नहीं होता। नॉर्मली क्या होता है कि स्किल टेस्ट लेते हैं और सिलेक्शन कर देते हैं। अगर आप प्रॉपर government का जो रिक्रूटमेंट प्रोसीजर है उसको आप फॉलो कर रहे हैं तो डेफिनेटली परमानेंट के चांसेस रहते हैं। हुए भी है, जब वैकेंसीज यहाँ पे ओपन होती है, ठीक है, परमानेंट के लिए, तो उनको ही कंसीडर किया जाता है जो पहले से ही वर्किंग हो। इवन वो उस कोर्ट का या हाई कोर्ट का सारा काम जानता भी है और उनके लिंक भी रहते हैं, तो वो सारा जुगाड़ आपका हो जाता है। और ये नहीं कि इसकी सैलरी बेकार है, इसमें आपको पच्चीस हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। आप अपने घर से भी ये ड्यूटी कर सकते हैं, जो नज़दीकी है रोहतक से आप जैसे अप्लाई करोगे, सिलेक्शन होता है तो आप जो है साइड बाय साइड अपनी जो है स्टडी भी कर सकते हो। अब हम government की अगर बातें करें तो एमटीएस की वैकेंसीज आप ले लो, उसमें कितना मिलता है, 27,000 मिलता है। अब वो टाइम गया भाई कि आपको जो है क्वार्टर वगैरह मिलते थे, सब मिलता था, तो government आपके ऊपर पूरा खर्चा करती थी। आजकल ऐसा नहीं है, आजकल सब कुछ अपने घर से आपको खर्चा भी करना है और रहना भी है और फैमिली भी चलानी है। यहाँ पे अगर हम मोटा मोटा देखें जो 25,000 आपको, अगर आप हरियाणा के हो, सपोज को रोहतक के हो या फिर इधर हो, रोहतक का जो है आप देख सकते हो कितना खर्चा निकलेगा, कितना कितना घर से भी आओगे तो ये आपके पूरे नेट इन हैंड आपकी जो सैलरी है ये आपकी पूरी बचेगी और अच्छी खासी यहाँ पे ये जॉब भी निकल के आ रही है। तो माइंड में कुछ इधर उधर का भरम मत लाना कि ये कॉन्ट्रैक्ट पर है, बेकार है, ठीक है। अभी करो, पढ़ते रहो, किसने रोका है, ठीक है। चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में डिस्कस करते हैं क्या कहानी है, कितनी कितनी वैकेंसीज है। देखो क्लर्क की 21 वैकेंसीज है, इसमें एक कंडीशन और दी है, इसमें कंडीशन में ये लिखा हुआ है कि अगर जो यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी में वैकेंसी आई है, सपोज करो ईएसएम में वैकेंसी आई है, ओबीसी में वैकेंसी आई है, एसटीएससी में वैकेंसी आई है, अगर इन कैटेगरी के कैंडिडेट प्रॉपर मिलते नहीं है तो ये जो वैकेंसीज है ये जर्नल में शिफ्ट कर देंगे, तो जर्नल की जो है टोटल 21 वैकेंसीज हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। ठीक है, ड्राइवर की पोस्ट के लिए आपको कोई एग्जाम नहीं देना, सीधे एक इंटरव्यू देना है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, वो हम जब वीडियो का पॉइंट आएगा उसके बारे में बात करेंगे। सैलरी मैंने आपको बताई दी कि पच्चीस हजार रुपये आपकी सैलरी है। एज भी अच्छी खासी है, एज 18 से 42 साल एज रखी गई है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछेंगे इसमें रिजर्वेशन भी है, इसमें कोई एक्स्ट्रा या कोई एडिशनल रिजर्वेशन नहीं है। अगर आपकी एज 18 से 42 साल है तो जब भी आप अप्लाई कर सकते हो। एज जो होगी आपकी काउंट की जाएगी एक एक दो हजार चौबीस, यानी 1 जनवरी 2024 से पहले आप जो है 42 साल से ऊपर के ना हो, 42 साल के नीचे के हो, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आप चाहे अब अप्लाई करो, जब तक ये फॉर्म है तब तक अप्लाई करो। बेशक अभी जो है आपकी ये 43 साल भी है, 43 साल में लग भी रहे हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एज काउंट की जाएगी एक एक दो हजार चौबीस से। ठीक है, अब बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। देखो इसमें क्लियरली मेंशन है बैचलर डिग्री आपसे मांगी है। अब बैचलर डिग्री में बहुत सारी डिग्री आती है, आर्ट की डिग्री आती है, बीएससी आती है, बीकॉम आती है, कुछ भी आप इक्विवेलेंट ले लो, बैचलर डिग्री यहाँ पे मांगे है। ट्वेल्थ के बाद 3 साल की जो डिग्री कॉलेज से आपने डिग्री की है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, एम कॉम बी कॉम जो भी आपने किया है इक्विवेलेंट है, जैसे आप एम बी ए की है, बी बी ए की है, और ये सब इक्विवेलेंट डिग्री रहती है, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है, टेंथ क्लास आपने हिंदी सब्जेक्ट से पास की हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट पंजाबी भी है जो अप्लाई करोगे, करेंगे इसमें, और वो पंजाबी लैंग्वेज में अगर उन्होंने टेंथ पास की है तो वो इसके लिए यानी क्लर्क के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन वो ड्राइवर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये क्लियर हुआ। पहली कंडीशन जो है टेंथ में आपकी हिंदी होनी चाहिए, और दूसरी कंडीशन है आपकी डिग्री होनी चाहिए, बाकी कोई एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, कुछ भी जरूरत नहीं है। ठीक है, लेकिन एक कंडीशन और है, आपका स्किल टेस्ट भी होगा एग्जाम के बाद, जो कि आपके कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। इसको हम बोलते हैं कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी बोलते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे अलग-अलग वर्ड में, जैसे कि वर्ड प्रो, वर्ड प्रोसेस भी यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है, स्प्रेडशीट भी बोलते हैं। तो यहाँ पे 30 वर्ड यानी ए, जो है एक मिनट में 30 वर्ड आपको टाइप करने हैं। ठीक है, अब ये अनक्लियर इंफॉर्मेशन है कि हिंदी में होगा इंग्लिश में होगा। जहां तक मुझे लगता है कि ये जो टाइपिंग होगी ये आपकी इंग्लिश में ही होगी, हिंदी की रिक्वायरमेंट्स नहीं रहती है। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो ड्राइवर की है, जिसमें एक वैकेंसी चाहिए, इसमें एट्थ पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो। कम से कम आपका इतना होना चाहिए एट्थ पास, मिडिल क्लास बोलते हैं उसको। लेकिन आपके एट्थ में पंजाबी या हिंदी लैंग्वेज आपकी होनी चाहिए, या तो पंजाबी हो या फिर हिंदी लैंग्वेज हो, दोनों में से कोई एक लैंग्वेज है या फिर एक सब्जेक्ट से आपने एट्थ पास किया है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन एट्थ के साथ साथ आपके पास लाइट मोटर व्हीकल यानी एलएमवी लाइसेंस भी होना चाहिए और इसके साथ साथ आपके पास ड्राइवरिंग का तीन साल का एक्सपीरियंस भी, सॉरी दो साल का एक्सपीरियंस भी आपका होना चाहिए, ठीक है। दो साल का एक्सपीरियंस प्लस के लाइसेंस, एलएमवी लाइसेंस और पंजाबी या हिंदी लैंग्वेज सब्जेक्ट से आपने अपनी जो है एट्थ पास की हो। अब फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, आपको मिलेगा कहाँ पे, देखो डिस्क्रिप्शन में भी आपको फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है, और Telegram Group में आप जाओगे तो वहां पे भी आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। फॉर्म से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन रहता भी है तो आप कमेंट जरूर पिन कर देना, आपको रिप्लाई मिलेगा कुछ टाइम बाद सही, लेकिन डेफिनेटली आपका सोल्यूशन दिया जाएगा। फॉर्म आप जाके बाई हैंड Rohtak Court में भी डाल सकते हो, ठीक है, जो एड्रेस दिया उस पर, या फिर बाई पोस्ट भी। अब कुछ यहाँ पे इंटेलिजेंट लड़के हैं जिनको कुछ पता नहीं रहेगा, लेकिन वो कमेंट जरूर करेंगे कि ऑर्डिनरी पोस्ट करनी है, स्पीड पोस्ट करना है। देखो इसमें आपको स्पीड पोस्ट करना है ताकि जल्दी से जल्दी आपका फॉर्म पहुंचे। अगर आप बाहर किसी स्टेट से भी हो तो जल्दी से जल्दी आपका ये फॉर्म पहुंचे, ठीक है। यहाँ पे ऑर्डिनरी पोस्ट आपकी कब जाएगी कब नहीं जाएगी उसका कोई अता पता नहीं रहता, क्योंकि आप स्पीड पोस्ट को ट्रैक भी कर सकते हो। अगर आप रोहतक के हो, नियर बाई रोहतक के हो, तो अपने हाथ से आपको दे के आना है ताकि आपको कंफर्मेशन रहे कि हाँ मैंने ये यहाँ पे फॉर्म दिया था, ठीक है। यहाँ पे जो है नेक्स्ट मंथ की यानी फोर्टीन अक्टूबर, चौदह अक्टूबर 2024 तक आपका शाम के पांच बजे तक आपका फॉर्म उनके पास पहुंच जाना चाहिए, ठीक है। ये क्लियर हुई। अब सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, देखो सिलेक्शन प्रोसीजर अगर हम बात करें क्लर्क की, इसमें आपका एग्जाम होगा। एग्जाम में दो सब्जेक्ट होंगे, इंग्लिश सब इंग्लिश कंपोजिशन होगा, दूसरा होगा यहाँ पे जीके का, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट होंगे और दोनों ही सब्जेक्ट 25 प्लस 25 क्वेश्चन आएंगे और 50 टू 50 मार्क्स के होंगे, यानी टोटल क्वेश्चन जो है वो 50 आएंगे और एक क्वेश्चन दो नंबर को कैरी करेगा। इट मींस आपके टोटल 100 मार्क्स, आपके 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा, ठीक है। अगर इसके नोट्स चाहिए आपको, अगर आप इस एग्जाम को लेकर सीरियस है और इसके नोट्स आपको चाहिए तो डेफिनेटली आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप, इवन मैं आपको एक व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं, नंबर आप नोट कर लो, इस पर हाई का मैसेज भेजना तो आपको नोट्स के रिगार्डिंग जो व्हाट्सएप चैट टीम है TTH talents team talents high की, तो आपको डिटेल मिल जाएगी। Triple nine zero nine three four three four seven, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, triple nine zero nine three four three four seven पे आपको हाई का मैसेज करना है और बताना है कि मुझे इस, इस वैकेंसीज के नोट्स चाहिए। तो जो मैं नोट्स आपको प्रोवाइड करूंगा आपको वही पढ़ना है, बाहर से आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। नोट्स जो है वो यहाँ पे पेड नोट्स है, नोट्स का चार्जेस जो है वो हंड्रेड रुपीज़ है, तो आप हंड्रेड रुपीज़ पे करके आप नोट्स ले सकते हो। इवन बाहर से भी अगर आप लूसेंट खरीदोगे तो वो भी चार सौ पाँच सौ रुपये की पड़ेगी। इंग्लिश की बुक खरीदोगे वो भी चार सौ पाँच सौ रुपये की पड़ेगी। यहाँ पे कुछ हैंड रिटन नोट्स है जो कि, और जीके के भी सभी नोट्स है जो बीस सालों से आपके एग्जाम में आ रहे हैं, आपके ग्रुप डी से लेके जो है यहाँ पे ग्रुप बी तक एग्जाम में आ रहे हैं, पर्टिकुलरली लगातार एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं, उन सभी को यहाँ पे उन सभी का पूरा क्वेश्चन पाँच हजार एमसीक्यूज यहाँ पे रखे गए हैं, उनको बनाया गया है। तो ये सारी चीजें है, आप नोट्स पढ़ लोगे तो सिलेक्शन आपका हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक बचा हुआ था। देखो इंग्लिश कंपोजिशन में आपको तैंतीस परसेंटेज नंबर चाहिए चाहिए यानी आपको तैंतीस परसेंटेज नंबर चाहिए, और आपके जीके में भी तैंतीस परसेंटेज नंबर चाहिए, दोनों को यानी ईच सब्जेक्ट को आपको सेपरेटली पास करना है, ठीक है। और दोनों को मिला के अगर हम टोटल की बात करें, टोटल यहाँ पे चालीस परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तैंतीस तो इसमें आने चाहिए, तैंतीस इसमें आने चाहिए, टोटल चालीस परसेंट यहाँ पे आपका होना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी डिटेल है। अब ड्राइवर की वैकेंसी जो है इसके लिए आपका नॉर्मली खास कुछ होगा नहीं, वो अकेडमी के बेस पर ही आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, तो यहाँ पे आपका एक छोटा मोटा इंटरव्यू होगा और सिलेक्शन आपका हो जाएगा। तो ये सभी डिटेल्ड है, तो आप इस डिटेल्ड को अच्छे से पढ़ो और नोटिफिकेशन भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कुछ भी अगर डाउट रहता है, ठीक है, इधर उधर का कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट जरूर करना और टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लेना, तो क्योंकि फर्दर इंफॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग आपको उधर ही मिल जाएगी, तो उधर से आप जो है आपको सारी इंफॉर्मेशन पता चल जाएगी, वैकेंसीज क्या क्या आ रही है, syllabus क्या है, किस चीज़ के नोट्स मिल रहे हैं आपको। फिर भी कोई डाउट रहता है तो जरूरी कमेंट करना है। Thank you so much guys.